वेलकम बैक दोस्तों इस साल 15 फरवरे को किया ने कारेंस को भारते बाजार में लॉंच किया था इंट्रोडेक्टरी प्राइजिस के साथ और किया को इस कार के ऊपर काफी जबरदस्ट रिस्पॉंस भी मिला लेकिन इस कार की लॉंच हो जाने के देड़ महीने बाद यानि के एक अप्रेल 2022 को इसके इंट्रोडेक्टरी प्राइजिस को खरम करके प्राइजिस इंक्रीज कर दिये गए हैं बेस मोडल की बात की जाये तो इसके प्राइज इंक्रिमेंट में अगर आप देखते हैं तो करीब 21,000 से लेकर के 60,000 रुपेस तका डिफ्रेंस आया है तो चल 1.5 बिटर इंजन को हम यहां पर सबसे पहले कवर करते हैं तो दोस्तों इस कार का जो इंट्रोड़क्टी प्राइज था वो था 8,99,000 रुपीज का प्राइज बढ़ जाने के बाद इस वेरियंट का एक शोरुम कॉस्ट अब जो है वो है 9,59,000 रुपीज का याने के डिफ हो चुकी है इसके बाद बात कर लेते हैं 1.4 लिटर टर्बो चार्ज वाले इंजन की तो इसका जो पिदीमियम वेरियंट के अंदर एक्शोरुम कॉस्ट था इंट्रोड़क्री प्राइस 10,99,000 रुपीज का उस टाइम पे था अब जो है इसका जो एक्शोरुम कॉस्ट है वो है 11,19,900 रुपीज का तो यहाँ पर आप देखते हैं तो एक्शोरुम कॉस्ट पर आपको करीब 20,900 रुपीज का जो है वो इंक्रिमेंट देखने को मिला है इसी तरीके से अपना बेस मोडल जो है वो डीजल इंजन के साथ भी ओफर किया जाता है 1.5 लिटर का आपको मिलता है इसका जो इंटर्टरी प्राइस था वो था 10,99,000 रुपीज का अब जो है इसका जो एक्शोरुम कॉस्ट है वो बढ़ गया है करीब 40,900 रुपीज आने कि 41,000 रुपीज का यहाँ पर भी आपको इंक्रिमेंट मिला है न्यू एक्शोरुम कॉस्ट है 11,39,900 रुप आईए कि जो इंटर्टरी प्राइजेस के थे उस वक्त वो काफी जादा वैल्यू फॉर मनी रखते थे अब क्या यह वैल्यू फॉर मनी है यह नहीं वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें साधी साथ चैनल को सबस्राइब परना ना भूलें थैंक्स फर वाचिं बहान उफिस्यल